नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं the inside story. Inside story में आज हम जो है फिल्मी बात करने वाले हैं। जी हाँ, बात Pathaan की होगी क्योंकि वो आजकल कंट्रोवर्सी में है। कंट्रोवर्सी में इसलिए है क्योंकि एक गाना आया है Besharam Rang, उसमें Deepika Padukone के परिधान को लेकर बहुत बवाल मचा हुआ है। राजनीति हो रही है, कहा जा रहा है ये समाज को बिगाड़ने की तरफ चीजें जा रही हैं। अब ऐसे में क्या ये सच में समाज को बिगाड़ने वाली चीजें हैं? इससे पहले भी बहुत सारे ऐसे गाने हुए हैं, बहुत सारी ऐसी फिल्में हुई हैं जिसमें ऐसे परिधान पहने गए हैं, लेकिन तब ऐसा नहीं हुआ। आज ऐसा क्यों हो रहा है? क्या है आखिरकार इसके पीछे की INSIDE STORY? आज हम नीतू जी से जानेंगे। नीतू जी को आप E24 पर देखते ही हैं, तो नीतू जी आज हमने रिक्वेस्ट की है कि हमें बताएं नीतू जी आखिरकार क्या वजह है। इससे पहले भी बहुत सारे गाने आए, जो भगवा रंग जिसका जिक्र किया जा रहा है, वैसी साड़ी पहनी गई, वैसी वैसे जो परिधान पहने गए, बावजूद इसके इस गाने को लेकर ही क्यों?
देखिए, पहली बात तो दीपिका ने इस गाने में भगवा रंग की नहीं 7-8 तरह की बिकनी पहनी है और वाकई में गाना बहुत हॉट है।
हम्म
ठीक है, ये कह सकते हैं कि थोड़ा अश्लील लग रहा है क्योंकि Deepika Padukone आज जिस मकाम पर हैं, जो जो स्टारडम है, उनको इस तरह का गाना करने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ। हम्म
और Shah Rukh Khan जो कि 57 साल के हो चुके हैं, उनको भी इस गाने में रोमांस करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन ठीक है, कभी-कभी किसी फिल्म का फ्लेवर होता है, ये एक जासूसी फिल्म है तो इसमें जो है वेस्टर्न कल्चर दिखाया गया और उस हिसाब से जो है यूरोप की कहीं समुद्री लोकेशन पे जो है इस गाने को शूट किया गया है।
हम्म
2019 में एक फिल्म वॉर आई थी, उसमें भी इस तरह का गाना था, लेकिन उस गाने का किसी ने विरोध नहीं किया।
हाँ। हम्म हम्म
बिल्कुल ऐसा ही लोकेशन, ऐसे ही कपड़े, सब कुछ थे। लेकिन अब Shah Rukh Khan का विरोध हो रहा है यहाँ, या फिर भगवा रंग पहनकर बिकनी जो पहनकर जो उन्होंने डांस किया है, तो मुझे लगता है कि सिर्फ एक कलर के ऊपर इस तरह का विरोध नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म
उन्होंने तो हर कलर की बिकनी पहनी है, तो कलर पे नहीं जाना चाहिए। और कहीं ना कहीं मुझे ये विरोध जो है थोड़ा बेतुका लग रहा है कि इसका कोई मतलब ऐसा नहीं है।
अच्छा, समाज में इस तरह की चीजें प्रचलित है या फिर लोग पसंद कर रहे हैं इसीलिए ऐसी चीजें बन रही हैं, क्या हम इस बात से इनकार कर देंगे?
थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा कि दीपिका का जब ये गाना मैंने भी पहली बार देखा तो मैंने कहा ओ my God, उन्होंने जो स्टेप्स किए हैं और जिस तरह से उनकी थोड़ी सी इस तरह से जो बॉडी दिखाई है तो वो बहुत बोल्ड है, इसमें कोई शक नहीं।
हम्म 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 हम्म
और Deepika Padukone बहुत स्टैब्लिश्ड एक्ट्रेस है, तो उनके ऊपर थोड़ा सा ज्यादा लग रहा है वो।
अच्छा, मैं भगवा की क्योंकि जिक्र कर रहा हूं, उसी को लेकर ज्यादा बीजेपी के नेता हों या तमाम नेता हों, उसको लेकर ज्यादा बात कर रहे हैं।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। तो
आ, मुझे याद आ रहा है आ, भूल भुलैया फिल्म अक्षय कुमार की, उसमें जो आ, गाना है हरे राम हरे राम, आ, उसमें जो ड्रेसिंग सेंस है, आ, जो वहाँ पे लड़कियां एक्ट्रेस डांस कर रही हैं उनका, इसके अलावा आ, एक फिल्म आई थी दे दनादन, उसमें कैटरीना कैफ के साथ एक गाना है उनका, हाँ गले लग जा, हाँ हाँ, उसमें भी वो नजर आता है।
हाँ जी। हरे रामा। जिसमें उन्होंने ऑरेंज कलर की साड़ी पहनी है, बहुत।
तो गाने तो ऐसे कई बार हुए हैं, लेकिन आज ऐसा क्या है? और इस चीज को मैं जोड़ना चाहूंगा वो बाइकॉट ट्रेंड से जो चल रहा है आजकल।
जी हाँ, देखिए सोशल मीडिया पे आजकल पहले ही प्लानिंग हो जाती है कि हमें इसका विरोध करना है, हमें कुछ भी निकाल के विरोध करना है।
हम्म
तो अभी तक Pathaan में उनको कुछ मिल नहीं रहा था।
हम्म हम्म
Pathaan का जब टीजर आया, लोगों ने खूब तारीफ की, वाह वाह किंग खान is back.
हम्म
लेकिन जैसे ही ये गाना आया, लोग जो है इसके विरोध में आ गए और इसमें जो है भगवा कलर की बिकनी का विरोध जो है बहुत ही बेतुका। आप ये विरोध कर सकते हैं कि थोड़ा अश्लील है, थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन ये विरोध करना कि उन्होंने भगवा कलर की बिकनी पहनकर जो है हमारे धर्म का मजाक बना रहे हैं, अपमान कर रहे हैं, ये गलत है।
हम्म हम्म
और बहुत बड़े-बड़े लीडर्स तक इसको सपोर्ट कर रहे हैं जो
जो मुस्लिम समाज के जो उलेमा हैं वो भी कह रहे हैं कि Pathaan जो है फिल्म उनके समाज को बिगाड़ रही है, उनके समाज के लोगों को बिगाड़ रही है।
हाँ उनके हाँ उनका ये मानना है कि Pathaan जो है हमारे मुसलमानों में एक सम्मानित बिरादरी है और एक Pathaan को जब वो बिकनी गर्ल के साथ रोमांस कर रहा है तो वो करते हुए देखकर हमें जो है थोड़ा अ, बुरा लग रहा है और हम इस फिल्म को रिलीज नहीं होने देंगे, ये जो है पठानों की इमेज को खराब करने वाली फिल्म है।
हम्म हम्म
तो पहले तो हिंदू संगठन जो है विरोध में थे और अब जो है मुस्लिम संगठन भी विरोध में आ गए हैं। तो कहीं ना कहीं Pathaan के लिए मुश्किलें जो हैं बढ़ रही हैं, लेकिन इस तरह की जो मुश्किलें हैं वो फिल्म को फ्री पब्लिसिटी भी दे, देती हैं और लोग जो है कहीं ना कहीं सोचेंगे कि हाँ हम देखें Besharam Rang गाने में ऐसा क्या है।
लेकिन नीतू जी, आज के ज़माने में जब आदमी और मर्द को, मर्द और जो है औरतें हैं उनको एक ही प्लेटफॉर्म पे देखा जाता है, उनमें उनमें अंतर नहीं किया जाता है, ज़्यादा समाज ऐसा बदला है। उस वक्त में आ, किसी एक्ट्रेस के परिधान को लेकर इतनी सारी चर्चा होना या फिर इतना सारा नेगेटिव पब्लिसिटी करना उस चीज़ की, आपको कैसा लगता है? एक महिलाओं की एक डिग्निटी है, आ, महिलाओं का एक अस्तित्व है, आ, वो कुछ भी करती हैं वो फ्रीली कर सकती हैं, आ, क्योंकि आ, हम ये नहीं कह सकते कि आप ये ना पहनो आप वो पहनो, तो हाँ क्योंकि आज़ादी दी है, आ, लेकिन हाँ एक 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 लिमिट होनी चाहिए, एक एक बॉर्डर होना चाहिए।
जी।
बावजूद इसके मैं कहूँगा कि ये जो गाना आपने देखा वो आपको लगता है कि पूरी तरीके से बैन हो जाना चाहिए या फिर ऐसे गाने नहीं आने चाहिए?
नहीं, मुझे मुझे ऐसा नहीं लगता कि ये गाना बैन हो जाना चाहिए। ये गाना देखकर आप थोड़ा-सा चौंकते हैं कि अरे वाह!
हम्म हम्म
ऐसा एक मैंने भी जब पहली बार देखा तो मुझे लगा अच्छा ये क्या है, दीपिका ने क्या कर दिया?
हम्म हम्म
लेकिन ये चल सकता है क्योंकि जो फ़िल्म है वो बिल्कुल वेस्टर्न कल्चर पे वो फ़िल्म है, वो विदेशों में पूरी तरह से शूट की हुई फ़िल्म है, तो वहाँ पे तो आप साड़ी नहीं पहनाओगे ना हीरोइन को, वहाँ पे तो वहाँ जो चल रहा है वो आप दिखाओगे।
हम्म
तो मुझे नहीं, मुझे लग रहा है कि ये जो विरोध है ये बिल्कुल रंग को लेकर विरोध करना या परिधान को लेकर विरोध करना, आजकल तो ऐसी फिल्में बन रही हैं, ऐसे गाने शूट हो रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
वॉर फिल्म में बिल्कुल ऐसा ही गाना तो तब तो किसी ने विरोध नहीं किया, और ऐसे गाने हर दूसरी तीसरी फिल्म में आपको देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उस हाँ हाँ, आपने देखना ऊ अंटावा एक आइटम सॉन्ग आया तो बहुत हिट हुआ, लेकिन उसमें भी बहुत अश्लील अश्लील मूव्स थे उसमें, लेकिन लोगों ने उसका विरोध नहीं किया।
आइटम सॉन्ग सबसे ज्यादा बाहर आते हैं और चलते हैं। हाँ। हम्म हम्म
लेकिन यहाँ Deepika Padukone का विरोध थोड़ा हो रहा है, उनको पता नहीं क्यों जेएनयू से जोड़ा जाता है।
हम्म इसलिए भी हो रहा है, जेएनयू से जोड़ा जा रहा है।
हाँ, तो ये गलत है।
हम्म
और मतलब किसी भी फिल्म का आप जो है सही विरोध करने लायक कोई बात है, जैसे कि अभी पिछले दिनों एक फिल्म आदि पुरुष का टीजर आया था, जिसमें जो है रावण का जो लुक था वो लोगों को पसंद नहीं आ रहा था, और वो कहीं ना कहीं लोग सही थे।
हम्म
वो जो विरोध किया गया था कि रावण जो है उसमें रावण का लुक नहीं है, रावण को हमने जो है वो हाँ उनकी दाढ़ी बड़ी थी, और सोशल मीडिया पर लोग ये लिख रहे थे कि ये रावण नहीं है तो अलाउद्दीन खिलजी है।
हम्म हम्म मॉडर्न रावण हो गया है। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो कहीं ना कहीं उनका विरोध बहुत कुछ हद तक सही था और फिल्म मेकर्स ने उनकी बात मानी और सौ करोड़ खर्च करके जो है फिल्म के वीएफएक्स चेंज होंगे और रावण का लुक चेंज हो रहा है।
हम्म।
तो कुछ हद तक तो सही है, आप विरोध कर सकते हैं, हर किसी को अपने धर्म के प्रति अगर कुछ लगता है गलत दिखाया जा रहा है तो विरोध करने का हक है। लेकिन Besharam Rang बिकनी विवाद जो है ये ये थोड़ा मुझे बेतुका लग रहा है ये बात।
अच्छा, आपको लगता है कि ऐसे गाने या फिर ऐसे आइटम सॉन्ग्स जब सामने आते हैं तो समाज पर इम्पैक्ट पड़ता है? आ, हमारे भी बहनें हैं, आ, माताएं हैं, आ, बच्चे हैं, सो क्या उन पे इस बात का फर्क पड़ता है, ज़्यादा फर्क पड़ता है, या फिर उनको समझाने की ज़रूरत है, या फिर
देखिए, ये बात तो मैं बिल्कुल सही कहूंगी कि मैं ये गाना जो है अब आ, अपने बेटे के साथ बैठ के नहीं देख सकती, ये बात सच है, इसमें कोई वो नहीं, क्योंकि वाकई में बहुत थोड़ा ज़्यादा हो गया है इस गाने में, इसमें कोई शक नहीं।
हम्म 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 हम्म
लेकिन आप इस गाने का विरोध कीजिए अश्लीलता के नाम पर, इसको धर्म से मत जोड़िए, ये मैं कह सकती हूँ कि आप अगर कह रहे हैं कि ठीक है थोड़ा अश्लील लग रहा है लेकिन इतना भी नहीं है, वो चल जाएगा।
हम्म हम्म।
बट बिकनी का विरोध जो कर रहे हैं ना कि भगवा रंग का,
उस जमाने में जहां पर हम सेक्स एजुकेशन की खुलेआम बात करते हैं कि ये होनी चाहिए, उसमें इस गाने को कैसे फिट करेंगे फिर हम?
देखिए मैं इस तरह के सेक्स एजुकेशन बहुत ज़रूरी है और उसका तरीका भी होना चाहिए, आ, सही तरीके से वो होना चाहिए। ये नहीं कि आप पर्दे पर न्यूडिटी दिखा करके जो है बच्चों को उस तरह का एजुकेशन दें।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
और वैसे तो मैं खुद इस बात को कह रही हूँ कि ये गाना ठीक है, ये चल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा है हॉट, पहली बार किसी ने भी देखेगा तो एक बार चौंकता है, आपने भी देखा होगा तो आप उसको कि अच्छा ये क्या हुआ, लेकिन ठीक है ये चल जाएगा। और मैं सेक्स एजुकेशन को तो इस गाने से ऐसे जोड़ नहीं सकती, वो एक बिल्कुल अलग सब्जेक्ट है उसको।
नहीं, मैं ये कह रहा था कि एक तरफ हम जहां बात करते हैं कि समाज में एक लोगों का माइंड खुलने वाली बात कि लोग थोड़ा अपने आप को ओपन माइंडेड समझें।
हाँ हाँ हाँ
आज का ज़माना ऐसा है और हम जहाँ पर बैठे हैं, दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, ये बड़े मेट्रो सिटीज़ हैं, यहाँ पर तो लोग ओपन माइंडेड होते हैं, बट हम्म हाँ हम्म
हाँ, तो देखिए वैसे भी हमारे समाज हाँ, हाँ, खुलापन तो बढ़ रहा है पहले के मुकाबले और ये मुझे लगता है कि हाँ ये गाना चल सकता है, लेकिन बहुत सारे लोग थोड़ा थोड़ा सा फील करेंगे, अनकंफर्टेबल फील करेंगे।
अनकंफर्टेबल हो रहे हैं।
लेकिन वैसे ऐसे गाने बन रहे हैं Bollywood में, आप वीडियोस देखिए, आए दिन म्यूजिक चैनल्स पे इस तरह के वीडियोस चलते रहते हैं, तो ये तो आम बात हो गई है।
हम्म हम्म हम्म
और हर फिल्म से कोई ना किसी किसी धार्मिक तरीके से उसको जोड़ करके उसका विरोध करना सही नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी हमारी Bollywood इंडस्ट्री जो है बहुत नुकसान में है। साउथ की फिल्में Bollywood पे हावी हो रही है, बड़े बड़े स्टार्स की फिल्में आ रही हैं, लोग विरोध करने चले जा रहे हैं छोटी छोटी बात पे कि ब्रह्मास्त्र में रणबीर कपूर जो है जूता पहनकर घंटी बजा रहे हैं, इतना विरोध किया कि रणबीर कपूर और आलिया भट्ट को जो है महाकाल मंदिर गए थे दर्शन करने, वहां जाने तक नहीं दिया।
हम्म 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 हम्म
thank God में उनको ये लगा कि चित्रगुप्त का जो दिखाया गया है लुक वो सही नहीं है, तो उसका विरोध हुआ। तो बहुत छोटी छोटी बात पर जो है ये सच है कि आजकल हमारा समाज जो है बहुत विरोध करने लगा है, बायकॉट करने लगा है।
हम्म हम्म
इतना नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी दी गई है और फिल्म मेकर्स को भी आज़ादी है, वो अगर कुछ कहना चाह रहे हैं तो ठीक है, लेकिन फिल्म मेकर्स को भी चाहिए कि अपनी मर्यादा में रहकर, जैसे लीना मणिमेकलाई की एक फिल्म आई थी काली, जिसमें जो उन्होंने काली माता को सिगरेट पीते हुए दिखाया, तो वो विरोध कहीं हद तक सही था, लेकिन उनके विरोध में ये कहना कि कोई अगर लीना का गर्दन उतार के ला देगा तो हम उसको इतना इनाम देंगे, वो भी गलत है।
हाँ। हम्म हाँ हम्म हम्म हम्म
और लीना ने जो किया था, जिस तरह से काली माता को उन्होंने सिगरेट पीते हुए दिखाया, तो वो भी गलत था। तो फिल्म मेकर्स भी थोड़ा इसका ध्यान रखें, और बाकी तो लोग विरोध कर रहे हैं और आजकल बायकॉट गैंग जो है ज्यादा सक्रिय है।
अच्छा, फिल्में होती है entertainment के लिए, उसमें अगर विरोध दर्ज होता है तो फिर समाज को भी एक गलत मैसेज जाता है, क्योंकि हम लोग फिल्मों को ऐसे देखते हैं कि वो समाज का आईना है।
हम्म।
तो उस तरह का लुक अगर दिख रहा है फिल्म में तो क्या उसे समाज का आईना समझेंगे आपकी नज़र में?
बिल्कुल, हमारे लोग इस तरह के हमारे मतलब हमारे देश की कह सकते हैं कि शहरी जनता जो है उस तरह के कपड़े जब वो वेकेशंस पे जाते हैं तो वो पहनते हैं लोग, तो वो कहीं ना कहीं बिल्कुल ऐसा है, लोग ऐसे कपड़े पहनते हैं और इसलिए हमारी फिल्मों में ऐसी चीज़ें दिखाई जा रही हैं।
हम्म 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 हम्म
और इससे में कोई शक नहीं कि जो महानगर के लोग हैं वो समुद्र किनारे जाते हैं, वेकेशंस मनाते हैं और ऐसे कपड़े पहनते हैं, और ये बहुत आम है आजकल। इंस्टा रील्स पे आप देखते होंगे, अब दीपिका का ये जो गाना आया इस पे सबसे ज़्यादा रील्स बन रहे हैं, टीवी एक्ट्रेसेस रील्स बना रही हैं, लड़कियां रील्स बना रही हैं, और उसी तरह समुद्री लोकेशंस पे लोग रील्स बना रहे हैं।
हाँ हम्म हम्म
तो ये सब अब चीज़ें जो है काफ़ी हमारा समाज ओपन है और ये दिखाई जाती।
एक्चुअली हम लोग यूज टू नहीं है, तो एकदम से ऐसी अगर चीज आ गई है तो शायद ज्यादा अनकंफर्टेबल फील हो रहा है लोगों को भी।
हाँ। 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 हाँ, मतलब अ, मुझे इतना नहीं हो रहा, मुझे तो लगा वाओ इतना ज़्यादा, बस फिर मैंने कहा कि ये जो है ना अगर कोई नई हीरोइन करती उस पे चल जाता, लेकिन दीपिका तो एक तरह से कह सकते हैं ना Bollywood क्वीन बन चुकी हैं, तो एक क्वीन जब इस तरह से ऐसा जो कपड़े हैं ना वो एक्ट्रेसेस पहन के अचानक से लाइमलाइट में आती हैं, जैसे जाह्नवी कपूर हो गई, उनका करियर अभी वैसा नहीं बना है, सारा अली खान कर ले तो अच्छा उनको, लेकिन जब आप ऑलरेडी Bollywood में क्वीन हैं, आप स्टैब्लिश्ड एक्ट्रेस हैं, तब आप ऐसे करते हैं तो लोग थोड़ा सा करते कि उनको ये करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म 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 हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
बतौर फिल्म जर्नलिस्ट मैं ये कहूँगी, लेकिन फिर भी उन्होंने जो किया बहुत हॉट दिखी हैं, बहुत खूबसूरत दिखी हैं और अच्छा डांस उन्होंने किया है।
हम्म। अच्छा, मैं जो समझ पाया इस चर्चा से कि गलती है किसी की नहीं, लेकिन फिर भी है। जो फिल्म मेकर्स हैं उनको इस बात का ध्यान रखना है कि ये फिल्म समाज में जाएगी, इससे आ, सब लोग साथ में बैठ के कम से कम आ, देख तो सकें, उस नज़रिए से अपना, अगर अगर वो फ्री माइंडेड है तब भी वो देख पाएँ। जैसा मैम ने कहा कि आ, मैं अपने बच्चे के साथ बैठ के नहीं देख सक, देख सकती, तो ऐसे बहुत सारे लोगों के बच्चों के साथ नहीं देख सकते, लेकिन फिल्म बनती है entertainment के लिए, उसका ज़्यादा विरोध करना, बेवजह का विरोध करना, रंग को लेकर विरोध करना, ये भी समझ में नहीं आता। हमारे दर्शक भी बता सकते हैं कमेंट करके कि आखिरकार वो जो बेशर्म रंग गाना है उसको किस तरह से देखते हैं, उनके नज़रिए से ये जो गाना है ये विरोध लायक है, बाइकॉट लायक है या फिर नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.